Hello everyone, welcome Indu vlog channel. तो गाइज़ कैसे आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। तो गाइज़ आज मैं अपने व्लॉग वीडियो में कुछ नई रेसिपी बना रही हूँ। तो क्या बना रही हूँ ये तो आपको तभी पता चलेगा जब आप मेरे व्लॉग वीडियो में बने रहोगे। लेकिन है बहुत ही ज़बरदस्त, आप ज़रूर देखना और फुल वॉच करना मेरी वीडियो को। और फिर आपको कैसी लगेगी मेरी आज की रेसिपी आप कमेंट करके ज़रूर बताना। तो चलो फिर बनाते हैं।
मैंने गैस ऑन करके उस पर रखा है कढ़ाई। कढ़ाई या फ्राई पैन कुछ भी रख लो और उसमें चार कप मैंने Ganne का रस डाला है और इसको बॉईल होने दिया है। बॉईल होते होते इसके ऊपर जो झाग आएगा Ganne के रस पर वो हम इसको अलग बाउल में डाल देंगे। और चार कप Ganne के रस में मैंने आधा कप लिया है चावल और उसको भिगो दिया है। फिर उसको तीन पानी से धो के और ये भिगोए हुए चावल है जो मैंने बॉईल हुए Ganne के रस में डाल दिए। दो से तीन बड़े चम्मच मैंने इसमें किशमिश डाल दी और छोटा चम्मच है जो इलायची, छोटी हरी इलायची डाल दी। चुटकी भर मैंने इसमें केसर डाला और 10 से 15 मिनट मैंने इसको पकाया। पकते पकते ये है जो लगभग अच्छे से बन गया है। तब मैंने इसमें डाला है बादाम। दो से तीन चम्मच मैंने बादाम है जो इसमें काट के रख रखे है वो डाल दिए। एक चम्मच भर के मैंने देसी घी डाला और दो टीस्पून है जो नारियल का बुरादा डाला है। नारियल का बुरादा अगर है तो डाल दो, नहीं तो कोई ज़रूरी नहीं है। और चीनी इसमें डालने की ज़रूरत नहीं क्योंकि Ganne का रस है वो ऑलरेडी मीठा है। फिर भी अगर आप तेज़ मीठा पसंद करते हैं तो एक टीस्पून भर के आप बूरा चीनी डाल सकते हैं। और जब ये लगभग पक गए हैं तो हमें ये देखना है कि इसको 10 या 15 मिनट ऐसे नहीं पकाना, ये देखना है हमें कि चावल पक गए हैं या नहीं। ये हमें अपना चावल इसमें से निकाल के और चेक करना है। अगर चावल पक गए हैं तो ठीक है, अगर चावल नहीं पके तो थोड़ा सा इसे और पकाए। और खीर पकते पकते तो हमें देखने में ही पता चल जाएगा कि हमारी खीर बनके है जो रेडी हो गई है। जब ये खीर बनके रेडी हो जाए तो इसमें थोड़ा सा बादाम जो काट के रख रखा है इसमें थोड़ा और मिक्स कीजिएगा और फिर इसे आठ से सात मिनट पकाया, पकने दीजिए। और ये खीर है जो बन के, जो Ganne के रस में जो खीर बन रही है, बन के बहुत ही अच्छी इसकी खुशबू भी आएगी और ये देखने में भी हमें एकदम लगने लग जाएगा कि हाँ जी अब हमारी खीर है जो बन के तैयार हो गई है। चावल कच्चे नहीं रखने क्योंकि चावल अलग-अलग क्वालिटी पर डिपेंड करता है कि बासमती चावल है तो थोड़ा टाइम ज़्यादा लेगा, अगर और कोई चावल है तो कम टाइम में भी पक जाते हैं। कई बारी 10 से 15 मिनट में पक जाते हैं, नहीं तो 20 मिनट भी लग जाते हैं। हमें ये देखना है कि चावल हमारे पक गए हैं, तब हमारी खीर बन के है जो रेडी हुई है। तो जब हमारी खीर बनके तैयार हो जाए तो हमें इसको एक अलग बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे कढ़ाई में से। और ये खीर है हमारी, ये मीडियम लो फ्लेम में और लो फ्लेम में ही बनेगी, ज़्यादा फुल फ्लेम में नहीं बनेगी, तो ये हमें ध्यान रखना होगा। और जब खीर हमारी बनके रेडी हो गई तो इसको हम दूसरी बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। और ट्रांसफ़र करने के बाद इसके ऊपर हम सजावट के लिए डालेंगे थोड़ा सा कटा हुआ बादाम और फिर हम इसे सर्व करेंगे। तो हम इसे सर्व करने के बाद टेस्ट करके देखते हैं कि कैसी बनी है। तो मैं आपको सजेस्ट करूँगी कि आप भी ये खीर ज़रूर ट्राई करना बनाकर, क्योंकि Ganne का रस है जो इजीली मार्केट में मिल जाता है और इस मौसम में तो ख़ास करके Ganne का रस आ रहा है। वैसे Ganne का रस तो चलता ही रहता है, मिल जाता है, कोई उसमें दिक्कत।
कैसी बनी है?
बढ़िया है।
पर ना देखो समय।
बढ़िया बनी है। अलग सी चीज़ है खाने वाली। Ganne का रस की है।
हम्म, और डालो। रियली बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनी है। तो मैं तो आपको सजेस्ट करूँगी कि ये आप खीर ज़रूर बना के ट्राई करना और बहुत ही इजीली बन जाती है, बहुत ही इजीली बन जाती है। और Ganne का रस है जो मार्केट से मिल रहा है, और ले आके एक बार ट्राई ज़रूर करना और मेरे को कमेंट करके बताना कि आपको मेरी ये Ganne की खीर वाली रेसिपी कैसी लगी। तो मैं आपके कमेंट के इंतज़ार में हूँ। मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।